पुरातन महत्व प्राप्त शहर सारस्वतपुर, जो आज सावनेर शहर के नाम से जाना जाता है, यह कोलार नदी के तट पर स्थित भव्य हेमाडपंथी मंदिर और परिसर महाशिवरात्रि के पावन पर्व पर शिव भक्तों की उमड़ती है भीड़।
पौराणिक महत्व प्राप्त शिव मंदिर श्रद्धालुओं की आस्था का केंद्र जैमिनी अश्वमेघ इस पौराणिक ग्रंथ के अनुसार यमराज की ससुराल सावनेर शहर यह ऐतिहासिक व पौराणिक नगरी सारस्वतपुर है। द्वापर युग में महाभारत युद्ध के उपरांत पांडवों ने दिग्विजय हेतु छोड़ा गया श्यामकर्ण नामक अश्व उत्तर भारत से दक्षिण की ओर जाते हुए सावनेर नगरी के सीमा में पहुँचने पर तत्कालीन राजा वीरकर्मा के पुत्रों ने उसे रोककर पांडवों को युद्ध के लिए ललकारा और पाँचों पुत्र उस युद्ध में वीरगति को प्राप्त होने पर राजा वीरकर्मा की पुत्री मालिनी, जो कि शिव भक्त थी, उसने युद्ध को जारी रखते हुए पांडव सेना में भगदड़ निर्माण कर तहस नहस कर दी। यह वृतांत नारद मुनि द्वारा भगवान श्री कृष्ण को पता चलने पर उन्होंने खुद मध्यस्थता कर इस युद्ध को रुकवाकर शिव भक्त मालिनी का विवाह यमराज से करवाया। इस विवाह में भगवान श्री कृष्ण भोलेनाथ शिव शंकर के साथ साथ अनेक देवताओं की उपस्थिति से पावन ऐसा पौराणिक मंदिर है। कोलार नदी के तट पर आज भी शिव भक्त मालिनी द्वारा तैयार किया गया बालू का शिवलिंग और उस पर हेमाडपंथी कारीगरों द्वारा भव्य निर्माण किया हुआ मंदिर श्रद्धालुओं की आस्था का केंद्र बना हुआ है। यहाँ हुई हर मनोकामना भोलेनाथ यथाशीघ्र पूर्ण होती है, ऐसी आस्था प्रचलित है। महाशिवरात्रि, श्रावण मास, नागपंचमी के पावन पर्व पर हर वर्ष शिव मंदिर देवस्थान ट्रस्ट द्वारा अभिषेक, रुद्राभिषेक, रामायण, महाभारत, भागवत गीता आदि का भव्य आयोजन कर हर त्योहार को महाउत्सव के रूप में मनाया जाता है। इस आयोजन में सावनेर शहर तालुका ही नहीं तो संपूर्ण विदर्भ से पधारे हजारों हजार शिव भक्तों की उपस्थिति इस आयोजन को विशाल मेले में परिवर्तित करता है। महोत्सव हेतु मंदिर परिसरों का अत्यधिक रोशनाई से सजाया जाता है। शिव मंदिर की रोशनाई के प्रतिबिंब को करीब से बहने वाली कोलार नदी के जल में देखने का आनंद श्रद्धालुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है। तो वहीं इस हेमाडपंथी शिव मंदिर के और दो विशेष आयोजन हैं, जिनमें श्रावण मास में होने वाले सात दिवसीय सप्ताह में सात दिनों तक इस मंदिर के घंटा निरंतर बजते रहता है और दूसरा आयोजन हर सप्ताह के मंगलवार को पुरातन शिवलिंग का विभिन्न फूल और रुद्राक्षों से श्रृंगार श्रद्धालुओं को अनायास ही अपनी ओर आकर्षित करता है। मंदिर परिसर में सैकड़ों खंडित मूर्तियां भी हैं, जिन्हें औरंगजेब के शासनकाल तोड़ी जाने की बात कही जाती है। शिव मंदिर देवस्थान ट्रस्ट द्वारा श्रावण मास के अवसर पर आयोजित होम हवन, महाप्रसाद वितरण आदि के आयोजन हेतु ट्रस्ट के अध्यक्ष नरसिंह हजारी, सचिव लोकेश सेवके, विश्वस्त किशोर पटेल, एडवोकेट चंद्रशेखर बरेठिया, एडवोकेट भूपेंद्र पुरे, मनोज बसवार, आत्माराम कमाले, नामदेव सावजी, श्री किशन मेहंदोले आदि परिश्रम ले रहे हैं। सावनेर से INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।